ऐसे संत इस धरती पर कभी कभी होते हैं। धरती माँ का सौभाग्य है कि पृथ्वी को ऐसे संत प्राप्त। तो संतों का दर्शन कर पाए हम इन आँखों से, शरीर से, ये तो हमारा परम सौभाग्य है। गुरुजी ने हमें आज्ञा दी थी तो मैं तो उनकी आज्ञा का पालन कर रहा हूँ बस। भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ऐसे महान संतों की चरण धूलि बनाने का अवसर ठाकुर जी दें। पृथ्वी का, हम भारतीयों का, पूरे विश्व का ये गौरव का विषय है कि हम सबके बीच में ऐसी महान विभूतियां हैं। तो महाराज जी के चरणों में तो बारंबार नमन है।
राधे राधे, श्री हरिवंश भक्ति रस चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आ, बाबा, आज के संत दर्शन में हम किन महान संतों का दर्शन करने वाले हैं?
आज हम वृंदावन के परम संत उच्च कोटि के भगवताचार्य पूज्य श्री अनिरुद्धाचार्य जी महाराज जी के आश्रम में चलेंगे, जिनका आश्रम परिक्रमा मार्ग पर रास्ते में ही पड़ता है, जहाँ पर बहुत सारी सेवाएं दी जाती हैं, प्रसादी सेवा होती है, वृद्धाश्रम उनका बना हुआ है, गोवंश की वो सेवा करते हैं और उनसे ही मिलकर हम जानते हैं क्या क्या और सेवा वहाँ चल रही है और क्या क्या सेवाएं वहाँ दी जाती है। आइए चलते हैं उनके आश्रम।
आइए चलते हैं।
भाई आपकी इतनी सारी सेवाएं चलती हैं, वृद्धाश्रम है, रसोई चलती है, मैंने सुना तो दवाइयाँ भी ऐसे फ्री में बांटी जाती है। आपके हृदय के सबसे करीब कौन सी सेवा, जो इतनी सारी सेवा है जो आपके बचपन से आपको लगा हो मुझे करना है और यहाँ करने के बाद अनुभव हुआ है हाँ यार ये काम, ये सब चीज़ें करने के बाद मेरे हृदय को थोड़ी शांति मिली है, उस पर कौन सी हृदय के सबसे करीब?
यहाँ सारी सेवाएं चलती हैं, पर दो सेवाएं विशेष हैं। पहली सेवा यही अन्य क्षेत्र की सेवा, जहाँ हजारों भक्तों को नित्य भरपेट प्रसाद मिलता है। तसल्ली होती है, संतुष्टि मिलती है कि चलो हम किसी के काम आ सकें। और दूसरा वृद्ध माओ की सेवा कि चलो किसी के आंसू पहुँचने में ये हाथ सहयोगी बने हैं, किसी का सहारा बनने में ये शरीर सहयोगी बना है। तो माताओं की सेवा और यहाँ अन्य क्षेत्र की सेवा, ये दोनों सेवाएं अद्वितीय हैं। साथ में यहाँ गौ माता की सेवा भी है, गुरुकुल भी है जहाँ सौ बच्चे निःशुल्क पढ़ भी रहे हैं, चिकित्सा की सेवा भी है जो निःशुल्क दवाइयाँ वितरण हो रही हैं। तो सेवा तो सभी श्रेष्ठ हैं, पर जो हमारे हृदय के करीब है वो वृद्ध माँ की सेवा और सबको भरपेट भोजन मिले, मेरा ये उद्देश्य रहता है। कोई भूखा ना जाए गौरी गोपाल आश्रम से सबकी, क्योंकि संतों से सुना है कि भगवान कभी बांसुरी लेकर नहीं आएंगे। <clears throat> पता नहीं किस रूप में आकर के, फक्कड़ के रूप में आ जाए, सामान्य जनमानस के रूप में आ जाए, ना जाने किस रूप में नारायण मिल जाए, तो पता नहीं किस रूप में आकर ठाकुर तृप्त होकर चले जाएं। इसलिए हर रूप को भगवान मानकर हम तो सबकी सेवा, अन्न की सेवा करने की कोशिश करते हैं। और वृद्ध माएँ जब यहाँ आती हैं तो उनकी सेवा रहने की, खाने की, दवाइयों की। एक माँ आई थी यहाँ, उनकी आंखों की रोशनी नहीं थी, वो देख नहीं पाती थी, पर जब यहाँ आई तो फिर उनका यहाँ के द्वारा इलाज कराया गया, हॉस्पिटल ले जाया गया, माँ की रोशनी आ गई, माँ देख पाई। जब वो देख पाई तो वो इतनी खुश हुई, हमें बुलाया, सिर पे हाथ घुमाया, बहुत लाड़ किया, बहुत आशीर्वाद दिया। अब उनके आशीर्वाद से बड़ा, उनकी दुआ से बड़ी बताइए संसार की कौन सी संपदा है। तो बस ये संपत्ति है जो आशीर्वाद और दुआओं की है, और ये माँओं का आशीर्वाद और दुआओं का फल है कि दास इतनी सेवा कर पा रहा।
और जी जीवन का उद्देश्य क्या है? यहाँ तक तो आप आ गए बहुत आगे, जहाँ तक लोग सपने में भी नहीं सोचते हैं, आप वहाँ पर आध्यात्मिक स्तर पर पहुँच चुके हैं। अब उद्देश्य क्या है आगे जीवन?
ये कोई चाह नहीं है, भगवान से कभी कुछ मांगा थोड़ी, जो कुछ है वो मांगा नहीं गया, वो तो कृपा से दिया गया है।
जी।
मांगने से कहाँ इतना मिलता है?
जी।
मांगने से धन मिल सकता है, तो धन तो करोड़ों हम बहुत लोगों के पास है, पर ठाकुर जी ने हमें सेवा दी, तो हमने मांगा कभी कुछ नहीं है। भगवान ने जो दिया है वो स्वयं कृपा करके दिया है। तो कभी कभी बाल्यकाल में कभी अनजान बस कुछ मांगा होगा हमने बचपन में। हमें याद है कि हमारे बचपन में घर में कोई संत आए थे, तो संतों को भरपेट हमने भोजन कराया। तो संतों को भोजन कराने के समय भाव जागा था कि काश कभी भगवान सामर्थ्य बनाएंगे तो एक अन्य क्षेत्र खोलेंगे जहाँ कोई भी आएगा तो भरपेट भोजन करेगा।
जी।
तब बचपन में बोला था ऐसी मन में, पता नहीं बिहारी जी ने मन की वो बात सुन ली और आज सेवा का अवसर दिया।
जी।
तो मांगा नहीं है और न अब कोई इच्छा है, अब तो बस एक इच्छा है कि भगवान के श्री चरणों में प्रभु आपके श्री चरणों में मन लगा रहे, एक क्षण के लिए भी मन आपके चरणों से अलग ना हो और सेवा करते करते ही शरीर पूरा हो, भगवान का स्मरण बना रहे। हे नाथ, मैं आपको कभी भूलूँ नहीं अंतिम समय तक, बस शेष इच्छा यही है और कोई अब चाह नहीं रह गई, सब ठाकुर जी ने पूरा किया।
महाराज जी, आप पूरे भारतवर्ष में कथाएं करते हैं, विदेशों में भी आप करने जाते हैं, तो जो भारतवर्ष में कथाएं होती हैं और जो विदेशों में कथाएं होती हैं, तो वहाँ के भक्त और यहाँ के भक्तों में कोई परिवर्तन दिखता है तो वहाँ
अपना देश तो अपना देश है, भारत की तुलना किसी से नहीं हो सकती, भारत की तुलना किसी से हो ही नहीं सकती। जैसे भगवान कितने सुंदर हैं, आप किससे उपमा देंगे, उसी तरह भारत कितना सुंदर है, किससे उपमा देंगे। भारत जैसा कोई देश सुंदर होता, यहाँ जैसी विचारधारा कहीं की होती, यहाँ जैसी संस्कृति कहीं की होती, तो उपमा देते कि हाँ हाँ वहाँ जैसा भारत है। भारत जैसा पूरी दुनिया में सिर्फ भारत, भगवान जैसे भगवान ही है, कोई नहीं। उसी तरह भारत जैसा केवल भारत, कोई तुलना नहीं।
तो उसमें भी वृंदावन से वृंदावन।
भारत में तो भारत का तो हृदय है वृंदावन, पर पूर्व से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण अपना भारत पूज्य।
जी।
वृंदावन तो ठाकुर जी की अयोध्या जी वृंदावन, ये तो विशेष स्थान है, इनकी तुलना तो वैकुंठ के बराबर है। वैकुंठ से इनकी तुलना हो सकती है, वैकुंठ से भी श्रेष्ठ बताया है वृंदावन और अयोध्या जी। तो ये तो भगवान का हृदय है। हम तो पूरे भारत की बात करते हैं, पूरी भारत की माटी पूरब से पश्चिम, उत्तर से दक्षिण तक की माटी माथे का चलना है।
महाराज जी, यहाँ बहुत सारे संत ऐसे हैं जो भगवत प्राप्त है, कुछ है। एक अंतिम प्रश्न बस है, अभी कुछ दिन पहले आप पूज्य पूज्य श्री प्रेमानंद जी महाराज जी से मिलने गए थे, बिल्कुल। कैसा अनुभव था उनके साथ आपका?
संतों के संत मिलन को जाइए, संत मिलन को जब जाएँ, जब आप संतों के दर्शन के लिए कदम रखते हैं तो प्रत्येक कदम पर, एक एक पग पर एक एक यज्ञ करने का पुण्य प्राप्त होता है, एक एक अश्वमेघ यज्ञ करने का पुण्य प्राप्त होता है। तो संतों का दर्शन कर पाए हम इन आँखों से, शरीर से, ये तो हमारा परम सौभाग्य है। और पूज्य महाराज जी ने अपनी वाणी से हमें जो कहा, गुरु जी ने हमें आज्ञा दी थी। जब हम गए दर्शन करने तो उन्होंने हमें आज्ञा दी थी। अब वो आज्ञा या तो वो जानते हैं या तो हम जानते हैं, तो वो मैं तो उनकी आज्ञा का पालन कर रहा हूँ बस। उनकी, उनसे मैंने कुछ कहा नहीं था, बस उन्होंने मुझे आज्ञा दी, तो बस उस आज्ञा का पालन कर रहा हूँ और भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ऐसे महान संतों की चरण धूलि बनाने का अवसर ठाकुर जी दें, ताकि ऐसे महान संतों की चरणों की रज बन करके उनसे लिपटे रहें। और ऐसे संत इस धरती पर कभी-कभी होते हैं, और जब होते हैं तो ये मान लेना चाहिए कि धरती माँ का सौभाग्य है कि पृथ्वी को ऐसे संत प्राप्त हुए। जब भीष्म पितामह की मृत्यु हुई तो लोग रोए। क्यों रो रहे हैं आप? बोले कि इस धरती को पितामह जैसे लोग कम मिले। अब पितामह जैसे लोग कहाँ रहे? तो पितामह जैसे लोगों को पाकर ये पृथ्वी गौरवान्वित। पितामह भगवान की परम भक्त हैं, प्राण तब तक नहीं त्यागी जब तक भगवान का दर्शन नहीं कर लिया। अटल प्रेम है, अथाह स्नेह है। ऐसे महापुरुषों को प्राप्त करना ही पृथ्वी का सौभाग्य है। ऐसे भक्तों, भरत जी, भरत जैसे भक्तों को प्राप्त कर लेना ही पृथ्वी का सौभाग्य। इस धरती पर ऐसे महान संत आए और हम जैसे पापी उनका दर्शन कर पाए, ये तो बड़े गौरव की बात है कि हम सबने ऐसे महान संतों का दर्शन किया। तो महाराज जी के चरणों में तो बारंबार नमन है और वो यादें हमारे हृदय में सदा ताज़ा रहती हैं। हम उन्हीं यादों को रोज़ हृदय में चिन्हित कर लेते हैं, याद कर लेते हैं, तो ऐसा भाव बन जाता है कि हम सामने हैं और हम उनका दर्शन लाभ ले रहे हैं। तो ये पृथ्वी का, हम भारतीयों का, पूरे विश्व का ये गौरव का विषय है कि हम सबके बीच में ऐसी महान विभूतियां हैं जिनके आशीर्वाद से, जिनके पुण्य प्रताप से हम सब यहाँ सुखी हैं।
और एक आखिरी प्रश्न, आपके व्यस्त जीवन से बहुत समय ले लिया है। जैसे यहाँ पे जितनी सेवाएं चल रही है, हर इंसान मन में कोई भी जो भी सनातन से जुड़ा हो चाहता है मैं भी कुछ सेवा करूँ, मैं भी कुछ सेवा करूँ, लेकिन शायद अपने जीवन में इतना परेशान रहता है या रहता है, तो यदि वो इन सेवाओं से जुड़ना चाहे आपके द्वारा तो किस तरीके से सेवाओं से जुड़ सकता है आखिर?
कोई भी कभी भी आए वृंदावन तो यहाँ आते हैं तो वो यहाँ की सेवाएं देख के वो कोशिश करते हैं कि हम भी जुड़ें और लोग जुड़ जाते हैं। जुड़ने का अर्थ क्या है? आप कहीं भी हैं और आप भगवान के आश्रित हैं, पूरी दुनिया में कोई कहीं भी हो और भगवान के आश्रित है तो वो जुड़ा ही हुआ है। जोड़ने का अर्थ यही तो है कि आप जिनकी उपासना करते हैं, आप जिनके चरणों में प्रेम करते हैं, उन्हीं के चरणों में।
राधे श्याम। अभी पूरा वीडियो जानने के लिए राधा शरण ब्लॉग की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, पूरा वीडियो देखने के लिए उस पर संपर्क करें।